AVN के पेशेंट मीठा खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं, और खा सकते हैं तो कितना खाना है, इसके बारे में आज बताने वाला हूं। बहुत बढ़िया वीडियो है, कहीं ना कहीं आपके मन में भी ये क्वेश्चन आ रहा होगा, तो आप पूरा वीडियो एंड तक देखिए बिना स्किप किए हुए। बहुत अच्छे से आपको समझाने वाला हूं कितना लेना है और कितना आपको नहीं लेना है स्वीट्स को, तो ये जरूर आप ध्यान रखें। यदि आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब कर दीजिए फटाफट से और बेल आइकन दबा दीजिए, ऑल पर जरूर सेलेक्ट कीजिएगा। यदि आप इंस्टाग्राम, फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर कुछ भी चलाते हैं और आपका अकाउंट है तो वहां पर आप फॉलो मुझे जरूर कीजिएगा ताकि आप मुझसे इंटरलिंक हो सको। प्रॉपर और पेड ट्रीटमेंट लेने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, फ्री कंसल्टेशन लेने के लिए आप मेरे लाइव क्लिनिक से जुड़ सकते हैं। चलिए, बहुत ही ज्यादा लोगों का ये क्वेश्चन आ रहा था कि भाई स्वीट्स जो है वो AVN के पेशेंट ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। मीठा हमें खाना पसंद है, है ना, खाने के बाद मीठा खाने की आदत है और अभी गाजर आ रहे हैं, गाजर का हलवा खाएं या ना खाएं, मिठाई खाएं या ना खाएं, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। तो इस पर आ, सीधी सी बात है, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, पर इसका आंसर जो है बहुत कम लोगों को पता है। तो देखिए, सबसे पहली बात कि यदि आपको मीठा पसंद है तो डेली बेसिस पर आपको बीमारी हो या ना हो नहीं खाना चाहिए, डेली मीठा नहीं खाना चाहिए, पहली बात। अब यदि आप AVN के पेशेंट हैं स्पेशली और आपको मीठा खाना अच्छा लगता है, आप मीठा खाना चाहते हैं, तो सप्ताह में एक बार आप स्वीट डिश खा सकते हैं। अब आप बोलोगे सर सात दिन में एक बार स्वीट डिश खाएंगे, बाकी दिन क्या करें? बाकी दिन आप थोड़ा अवॉइड करें। यदि आपको बहुत ज्यादा डिजायर होती है तो जो गुड़ होता है, गुड़ और चना, ये दोनों चीजें आप खा सकते हैं, बहुत बेनिफिशियल होगा, होगा आपके लिए, ये आपकी बॉडी के हीलिंग मैकेनिज्म के लिए बहुत बढ़िया होगा। तो आप गुड़ और चने को खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। कम अमाउंट में खाइए, ज्यादा भी नहीं खाना है, थोड़ा सा गुड़ थोड़े से चने लेकर के आपस में मिला करके बढ़िया से खा सकते हैं। अब वो लोग जिनको डेली जो है आ, मीठा खाने की आदत होती है उनके लिए क्या करें? देखिए, जैसा मैंने बताया गुड़ और चना आप खा सकते हैं, बट यदि आप डेली गुलाब जामुन खा रहे हैं, रसगुल्ला खा रहे हैं या हलवा वगैरह खा रहे हैं, स्वीट डिश खा रहे हैं, तो आपको ये टोटली बंद कर देना है, बिल्कुल बंद कर देना है। इससे होगा क्या, जब आप मीठा ज्यादा कंज्यूम करोगे और फिजिकल एक्टिविटीज इतनी नहीं होगी, उससे ये होगा कि आपका वेट बढ़ेगा, वेट बढ़ने से AVN का दर्द बढ़ेगा और माइक्रो फ्रैक्चर्स की प्रॉब्लम आपको हो सकती है, हड्डी में छोटे छोटे से फ्रैक्चर हो सकते हैं यदि वेट बढ़ गया तो। दूसरी चीज ये होगी कि पेन तो बढ़ेगा बढ़ेगा, साथ में फैट भी बढ़ने लग जाएगा, है ना, मोटे हो सकते हो आप, तो ये भी आपको विशेष ध्यान रखना है। तीसरा ये होता है कि एक्सेसिव शुगर खाने से आपके ब्लड जो है वो मोटा हो सकता है, है ना, ठीक हो सकता है। इस कारण से भी जो ब्लड सर्कुलेशन शुरू हुआ है या शुरू होने वाला है AVN का, उसमें भी आपको दिक्कत आ सकती है। अगली बात कि कुछ ऐसी दवाइयां होती हैं जिनके साथ शुगर नहीं लेना होता है, यदि आप ले लेते हैं तो वो दवाई का असर कम हो जाता है। तो आपके डॉक्टर से आप ज़रूर पूछें शुगर या किसी भी प्रकार की मीठी चीज़ लेने से पहले कि मैं ये खा सकता हूँ या नहीं खा सकता हूँ, ठीक है। क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो आपको खाना होती है, बहुत सी चीज़ें ऐसी होती है जो नहीं खाना होती है, और दोनों ही चीज़ें मीठी होती है, ठीक है। तो आपको आपके डॉक्टर से ज़रूर पूछना है। रही बात फल फ्रूट्स की, तो जितने ही फल होते हैं अधिकतर मीठे या खट्टे होते हैं, तो आप डॉक्टर से पूछ सकते हैं। आपके मीठे फल आप ऐसे भी खा सकते हैं, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होगी। दिक्कत तब होगी जब आप पका हुआ मीठा मीठा कुछ खाते हैं, जैसे बहुत ज़्यादा गुलाब जामुन खा लिए या फिर जो है आपने हलवा वगैरह खा लिया, तो उससे दिक्कत हो सकती है। और आपको यदि खाना कितना है, मैंने आपको बताया सप्ताह में एक बार स्वीट डिश आप खा सकते हैं। डेली यदि खाना चाहते हैं, डेली घर पे बनता है और आपसे नहीं रहा जा रहा है, तो आप जैसे डाइट फॉलो करती है ना लेडीज है कि एक चम्मच बस खा लेती है, तो बस एक से दो चम्मच खा लीजिए मैक्सिमम, उससे ज़्यादा मत खाइए ज़्यादा मीठा, क्योंकि आपके लिए वो दिक्कत दे सकता है। तो I hope आपको समझ में आया होगा, नहीं आया तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। कुछ भी क्वेश्चन हो लाइव क्लिनिक पे आके पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी फॉलो करके पूछ सकते हैं। प्रॉपर ट्रीटमेंट चाहिए आपको, हमसे चाहिए, आप व्हाट्सएप कीजिएगा। Thank you so much, मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, टेक केयर।